ए स्टेन सिर्फ छः परसेंट सिलेक्शन आपके लिए ग्रैंड लीग के तुरुप का इक्का इस मैच में साबित हो सकते हैं। कैसे, क्यों, सब कुछ मैं इसी वीडियो में आपको समझाने वाला हूं। अच्छा, जब जब इस वेन्यू पे मैचेस खेले जाते हैं कैसा क्या रहता है, स्पिनर्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं या पेसर्स, कितने रन बनते हैं, उसी के साथ साथ दोनों टीम्स का प्लेइंग इलेवन, बैटिंग ऑर्डर कैसा होने वाले हैं, अगर कोई बड़ा प्लेयर नहीं खेल रहे हैं वो कौन है, प्लस डेब्यू अगर कोई प्लेयर कर रहे हैं उनके डोमेस्टिक परफॉर्मेंसेस कैसा है, सब कुछ के बारे में इसी वीडियो में आपको पता चलेगा। आपको बस वीडियो के आखिर तक बने रहना है दोस्त। उससे पहले अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे YouTube channel पे विजिट कर रहे हैं तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा, काइंडली इस YouTube channel को SUBSCRIBE करके हमारे फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। उसके बगल वाले बेल बटन को प्रेस करके ऑल पे करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों यहाँ पे एक एरो वाला बटन आपको दिखेगा ना, यहाँ पे जाएंगे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको हमारे Telegram एंड इंस्टाग्राम चैनल का डायरेक्ट लिंक्स देखने को मिल जाएगा। कोशिश कीजिएगा इन ओरिजिनल लिंक्स पे क्लिक करके डायरेक्टली आप हमारे साथ हमारे Telegram एंड इंस्टाग्राम चैनल पे जुड़ जाएं, क्योंकि इस मैच का फाइनल अपडेट एंड बाकी जितने भी domestic men's, women's and international matches शुरू होने वाले हैं उनके फाइनल अपडेट्स वहीं पे आते हैं। तो kindly Telegram and Instagram channel पे जुड़ ज़रूर जाइएगा। अच्छा, ये मैच खेला जाएगा रात के नौ बजे इंडियन समय अनुसार। कहाँ पे खेला जाएगा? पेम्ब्रोक क्रिकेट क्लब डबलिन में। मतलब ये आयरलैंड में ये मैचेस खेले जाने वाले हैं। तो आयरलैंड का होम ग्राउंड है और साउथ अफ्रीका एवे मैच खेलने जा रहा है, ठीक है। अब वेन्यू स्टैट्स देखेंगे तो ऑनेस्टली यहाँ पे ज़्यादा मैचेस नहीं खेले गए हैं। लास्ट जो मैच खेला गया था टी ट्वेंटी का वो Ireland versus Bangladesh men's match था, 2018 में खेला गया था, जहाँ पे 300 रन्स बने थे दोनों इनिंग को मिला के, मतलब एक एक इनिंग में लगभग 150 के करीब बने थे मेंस मैचेस में, ठीक है। बाकी एट विकेट्स गिरे थे टोटल उस मैच में, ठीक है। फर्स्ट इनिंग में पाँच तो सेकेंड इनिंग में तीन wicket. Quite like a batting friendly surface है, ठीक ठाक रन्स बनते हैं, अगर संभाल के खेलेंगे तो यहाँ पे रन्स बनते हैं, but at the same time women's match है, आप ज़्यादा ट्रस्ट नहीं कर सकते। अगर सात से आठ विकेट भी गिरेंगे, जो कि गिरना चाहिए, तो लगभग 120 130 तक ही आप एक्सपेक्ट कीजिएगा। अगर आयरलैंड वुमेन बैटिंग फर्स्ट करते हैं तो लगभग 90 टू 100 या फिर ज़्यादा से ज़्यादा 110 तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों देख लेंगे हेड टू हेड स्टैट्स। देखिए यहाँ पे 10 टी ट्वेंटी मैचेस इन दोनों टीम्स के बीच में खेले गए हैं, जहाँ पे साउथ अफ्रीका वुमेन ने 9 बार तो आयरलैंड वुमेन सिर्फ एक ही बार जीत पाए हैं। और जो लास्ट मुकाबला इन दोनों टीम्स के बीच में हुआ था ना 2016 में, वहीं पे आयरलैंड वुमेन एक मैच जीते थे। बाकी सारे के सारे मैचेस साउथ अफ्रीका वुमेन ने ही डोमिनेट किए हैं आज तक।
जैसा कि मैंने आपको बोला कि ये वाला मैच खेला गया था 2016 में और 2016 के बाद कोई भी मुकाबला इन दोनों टीम्स के बीच में नहीं खेले गए हैं। तो ऑब्वियसली पिछले छः साल में बहुत सारे प्लेयर्स चेंज हुए हैं, उनमें से भी जो प्लेयर अभी भी खेल रहे हैं सिर्फ उनके ही नाम आपको यहाँ पे दिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे जो मैच खेला गया था आयरलैंड वुमेन 115 फॉर 7 और साउथ अफ्रीका वुमेन 95 पे ऑल आउट हो गए थे। ये भी डबलिन में खेला गया था बट किसी दूसरे वेन्यू पे, ठीक है। गैबी लुइस छब्बीस रन और एक ओवर डाल के एक विकेट निकाले थे। ये बहुत ज़्यादा पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, ये बात आपको ध्यान रखना है। एस कवांग 16, किम गार्थ दो विकेट निकाले थे। लॉरा वोल्वार्ड्ट तीन रन कर पाए थे सिर्फ, सुने लूस दस रन और यहाँ पे विकेटलेस, खाका एक विकेट निकाले थे। यहाँ पे लॉरा वोल्वार्ड्ट का ना टी ट्वेंटी मैचेस में साउथ अफ्रीका की तरफ से उतना बढ़िया रिकॉर्ड नहीं है। ये ओडीआई फॉर्मेट में एंड लंबे फॉर्मेट में काफ़ी अच्छा करते हैं बट टी ट्वेंटी फॉर्मेट में उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है। हालांकि रिसेंटली जो वुमेंस टी ट्वेंटी चैलेंज हुआ था, वुमेंस आईपीएल, वहाँ पे काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए आ रहे हैं। दो मैच में 50 प्लस भी किए थे बट साउथ अफ्रीका के जर्सी में टी ट्वेंटी मैचेस में अब तक उतना ज़्यादा प्रभावित नहीं कर पाए। इसका मतलब ये नहीं कि आज बिल्कुल भी नहीं चलेंगे। हाँ, आप एक दो टीम में ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ना बना के only as a player try कर सकते हैं या फिर कुछ ग्रैंड लीग के टीम में ड्रॉप ज़रूर कर सकते हैं, बट स्मॉल लीग में हम लॉरा वोल्वार्ड्ट को नहीं छोड़ सकते। कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है या नहीं बनाना है वो हम वीडियो के आखिर में डिस्कस कर लेंगे। Next head to head match देखेंगे। Ireland women 144 4, South Africa women आसानी से चेस किए थे। गैबी लुइस का 20 रन और तीन ओवर विकेटलेस, कवंग जो कि इनके विकेट कीपर बैटर है 20 किए थे। लॉरा वोल्वार्ड्ट 24 किए थे जैसे कि आप देख सकते हैं। सुने लूस दस रन और यहाँ पे दो विकेट निकाले थे, इंपॉर्टेंट होंगे। खाका का कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं versus Ireland women. Next match 156 for 5, 89 for 9। यहाँ पे कोई भी प्लेयर ऐसा नहीं है जो कि अभी भी खेल रहे हैं, तो इसीलिए कोई भी प्लेयर का नाम यहाँ पे आपको नहीं दिख रहा। आयरलैंड वुमेन 109 फॉर 8 और साउथ अफ्रीका वुमेन उसको भी चेस कर दिए थे। खाका का फिर से परफॉर्मेंस है। शबनम इस्माइल यहाँ पे बॉलिंग फर्स्ट करते हुए दो विकेट और ए स्टेन 35 किए थे, ओपनिंग किए थे इस मैच में, और इस मैच में भी शायद आपको ओपनिंग करते हुए दिखे तो ए स्टेन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं as a vice captain differential, ठीक है। यहाँ पे South Africa women 127 for 5, Ireland women सिर्फ इकहत्तर पे ही ऑल आउट हो गए। खाका का फिर से परफॉर्मेंस है, इस्माइल का फिर से परफॉर्मेंस है। तो अगर आयरलैंड वुमेन बॉलिंग फर्स्ट करते हैं, सॉरी आयरलैंड वुमेन अगर बैटिंग फर्स्ट करते हैं तो साउथ अफ्रीका वुमेन के तरफ से Khaka and Ismail death over में डालेंगे, जहां पे इनको गुच्छे में विकेट मिल सकता है। ये बात आपको ध्यान रखते हुए इनको ग्रैंड लीग में as captain vice captain try करना है, specially when South Africa women are bowling first.
अच्छा, ये रहा आपके लिए साउथ अफ्रीका वुमेन टीम का ऑफिशियल स्क्वाड जो कि उन्होंने इस पर्टिकुलर टूर के लिए अनाउंस किए हैं, जहां पे आपको दिखेंगे सुने लूज कैप्टनशिप करते हुए, अभी भी डेनवेन नाइकर्क अवेलेबल नहीं है, ठीक है। प्लेइंग 11 विद बैटिंग ऑर्डर आप देख सकते हैं, ए स्टेन के साथ लॉरा वोल्वार्डॉट ओपनिंग करेंगे, ये बात आपको ध्यान रखना है। लॉरा वोल्वार्डॉट ओडीआई फॉर्मेट में ज़्यादा अच्छे हैं, टेस्ट फॉर्मेट में ज़्यादा अच्छे हैं, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अब तक उतने बेहतरीन तरीके से खुद को रिप्रेजेंट एंड स्टैब्लिश नहीं कर पाए हैं। सच थोड़ा सा कड़वा है, बहुत लोग बोलेंगे कि तेरे को क्या पता, बट देखो आप भी जाके चेक कर लो, ओडीआई एवरेज इनका लगभग 40 के करीब है या फिर 40 से थोड़ा सा ऊपर, बट टी ट्वेंटी एवरेज आपको 25 से 27 तक ही दिखेगा, ठीक है। रिकॉर्ड्स बोल रहा है, मैं नहीं बोल रहा। यहाँ पे ए बॉश एंड लॉरा गोडाल में से कोई एक खेलेंगे नंबर तीन पे। ए बॉश अगर खेलेंगे पार्ट टाइम बॉलिंग कर सकते हैं, लॉरा गोडाल एक लेफ्ट हैंड बैटर हैं जो कि नंबर तीन पे बहुत स्टेबिलिटी देते हैं, ठीक है। Sune Luus being the captain and leg spin bowler यहाँ पे नंबर चार पे बैटिंग करेंगे, पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर सकते हैं। इनके शुरुआत के ओवर्स में अगर इनको विकेट मिल जाते हैं तो शायद कंप्लीट चार ओवर भी कर जाए, ठीक है। C Tryon left arm medium death overs में डालेंगे, इंपॉर्टेंट होंगे, ये पावर प्ले में नहीं डालते हैं ज़्यादा। तज़मीन ब्रिट्स कभी कभी ओपनिंग करते हैं बट कभी कभी नीचे भी खेलते हैं, ज़्यादा चांसेस है इस मैच में नंबर छः नंबर सात पे बैटिंग करेंगे, ठीक है। एन डी क्लार्क यहाँ पे ऑलराउंडर है, right hand batter and right arm medium. क्योंकि मारिजाना काप जैसे प्लेयर नहीं है तो उनका जो कमी है वो पूरा करने के लिए नादिन क्लार्क को लिया गया है, जो कि लगभग सेम रोल ही अदा करेंगी मारिजाना काप के तरह। Shabnim Ismail needs no introduction, one of the fastest women bowler. यहाँ पे आयाबोंगा खाका उनको कंपनी देंगी एंड तुमी सेखुकुने भी उनको कंपनी देने वाली हैं। तो इनके तीन जो रॉ पेसर होने वाले हैं वो शबनम इस्माइल, आयाबोंगा खाका एंड तुमी सेखुकुने होने वाले हैं, ठीक है। उनके साथ साथ N de Klerk part time right arm medium fast डालेंगी। मेन स्पिनर होने वाले हैं एन मलाबा एंड नोतोजाके में से कोई एक, N Mlaba left arm orthodox spin bowler and Nothozake right arm off break bowler, इन दोनों में से कोई एक। ज़्यादा चांसेस है मलाबा का। और यहाँ पे सेकंड जो स्पिनर होने वाली हैं वो सुने लूस होने वाली हैं, ठीक है। तो अगर South Africa women bowling first करती हैं, ये तीन बॉलर आपके पास तो होना ही चाहिए। उसी के साथ साथ आप एन डी क्लार्क को ट्राई कर सकते हैं या फिर सुने लूस में से किसी एक को। ज़्यादा अच्छा होगा सुने लूस के साथ जाना, क्योंकि ये अगर जो लेग स्पिन बॉलर है ना वो काफ़ी अच्छे फ्लाइट देते हैं और इनको अगर शुरुआत में विकेट मिल गया तो दो तीन चार विकेट गुच्छे में विकेट निकाल जाती हैं, ठीक है। वहीं पे एन मलाबा एंड नोतोजाके में से जो भी खेलेंगे वो आपके लिए सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के पिक होने चाहिए, ठीक है। पावर प्ले में एस इस्माइल, खाका एंड तुमी सेखुकुने डालेंगे। डेथ ओवर्स में भी यही तीनों डालेंगे, उनके साथ एक आधा over Nadine de Klerk share कर सकते हैं।
अच्छा दोस्तों, ये रहा आयरलैंड वुमेन टीम का ऑफिशियल स्क्वाड जो कि उन्होंने इस पर्टिकुलर सीरीज़ के लिए अनाउंस किए हैं, जहां पे Gaby Lewis being the captain ये आ, खेलेंगी, क्योंकि इनके ओरिजिनल कैप्टन जो है ना लॉरा डिलानी थोड़ा सा इंजर्ड है इस सीरीज़ में, जो मैचेस है टी ट्वेंटी का वो मिस कर सकते हैं। शायद जो ओडीआई मैचेस होने वाले हैं इस टी ट्वेंटी सीरीज़ के बाद वहाँ पर वो कम कर सकते हैं, बट फिलहाल टी ट्वेंटी सीरीज़ में गैबी लुइस ही आयरलैंड वुमेन का कैप्टनशिप करने वाली हैं। अब बीइंग the captain ये शायद ज़्यादा ओवर्स डाल सकती हैं, लेग ब्रेक बॉलर हैं, इंपॉर्टेंट होंगी, बैटिंग से तो होंगी ही होंगी, बॉलिंग भी पार्ट टाइम डाल सकती हैं अभी, ठीक है। यहाँ पे कुछ नए नाम आपको दिखेंगे, जैसे कि एलाना डेल्जल है, यहाँ पे सारा फोर्ब्स आपको दिखेंगी, थोड़ा सा नीचे आएंगे अर्लिन केली आपको दिखेंगी एंड केट मैकोवॉय भी आपको दिख जाएंगे। बाकी सारे नाम जो है पुराना है या फिर डेब्यू कर चुके हैं। ये तीन से चार प्लेयर ऐसे हैं जो कि अब तक टी ट्वेंटी फॉर्मेट में आयरलैंड वुमेन की तरफ से रिप्रेजेंट नहीं किए हैं। अब इनका playing eleven with batting order देखेंगे तो गैबी लुइस टीम के captain plus right hand batter and leg break bowler और ली पॉल, ये दोनों ओपनिंग कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे सारा फोर्ब्स का नाम जो मैंने आपको बताया ना, वो भी टॉप ऑर्डर में खेलती हैं डोमेस्टिक सर्किट में, तो सारा फोर्ब्स को अगर मौका दिया जाता है आइदर ओपनिंग करेंगी या फिर नंबर तीन पे उनको मौका मिल सकता है। काफ़ी अच्छी बैटर है डोमेस्टिक सर्किट में, लगभग 24 टू 25 के एवरेज से रन करते हुए आ रही हैं एंड एक वुमेंस के मैचेस में अगर 24 25 के एवरेज से रन करती हैं तो आप ठीक ठाक उसको मान सकते हैं। उसके बाद आर डिलानी आ जाती हैं जो कि राइट हैंड बैटर होने के साथ साथ राइट हैंड मीडियम भी डाल सकती हैं, बट इनके टीम में ऑलरेडी छः से सात या फिर सात से आठ मुझे कहना चाहिए बेहतरीन बॉलर हैं जो कि बिट्स एंड पीसेस में बॉलिंग डालेंगी, तो आर डिलानी बॉलिंग करने का चांसेस उतना ज़्यादा नहीं है, ठीक है। ये एज अ बैटर ही खेलेंगी, अगर खेलेंगी तो नंबर तीन पे खेल सकती हैं, नहीं तो एज अ हीटर भी उनको यूज़ किया जा सकता है। डोमेस्टिक सर्किट में कभी कभी इनको एज अ हीटर भी यूज़ किया जाता है, तो उन वो एज अ हीटर भी खेल सकती हैं, ठीक है। यहाँ पे एक के लिए आपको दिखेंगी जो कि राइट हैंड बैटर होने के साथ साथ right hand medium fast bowling करती हैं, जो न्यूजीलैंड डोमेस्टिक के मैचेस होते हैं वुमेंस का, वहाँ पे हम कैप्टन वाइस कैप्टन यूज़ करते थे अगर आपको याद होगा तो। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, ठीक ठाक बैटिंग कर लेती हैं, लगभग 16 से 17 का इनका एवरेज है विद the bat and यहाँ पे जो बॉलिंग एवरेज है ना वो लगभग पंद्रह का है, तो इसीलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक बन जाती हैं। डिफरेंशियल कैप्टन वाइस कैप्टन अगर आयरलैंड वुमेन यहाँ पे बॉलिंग फर्स्ट करती हैं तो आप ट्राई कर सकते हैं। कवंग इनके तरफ से one of the consistent batter हैं जो कि विकेट कीपिंग ड्यूटीज़ भी संभालेंगी, तो इंपॉर्टेंट होंगी एस कवंग, ठीक है। बाकी S McMahon bits and pieces में परफॉर्मेंस करती हैं, उतने कंसिस्टेंट नहीं है। डोमेस्टिक सर्किट में कंसिस्टेंट है बट इंटरनेशनल सर्किट में जितने मैचेस अब तक खेले हैं बिट्स एंड पीसेस में परफॉर्मेंस किए हैं, अब तक अपने एक्ट को ऑल टुगेदर नहीं ला पाए हैं। सी मुरे और यहाँ पे सेलेस्टर रैक आपको दिखेंगे जो दोनों लेग ब्रेक बॉलिंग करने वाली हैं, तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंट होंगी, स्पेशली अगर आयरलैंड वुमेन या सेकंड इनिंग में बॉलिंग करते हैं। यहाँ पे तीन पेसर होने वाले हैं इनके तरफ से, right arm medium G Dempsey, right arm medium Maguire and Kate McEvoy, ठीक है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपके फ़ायदे के बारे में। कैसा फ़ायदा? अगर आप टू मेंबर्स, थ्री मेंबर्स या फिर फोर मेंबर्स लीग खेलने में ज़्यादा इंटरेस्टेड है या फिर वो सारे लीग्स ज़्यादा खेलते हैं तो आप Real11 पे आके क्यों नहीं खेलते? क्योंकि यहाँ पे एंट्री फीस ऑलरेडी बाकी एप्लीकेशन से काफ़ी ज़्यादा कम है और उस पर भी अगर आप फाइव परसेंट बोनस यूज़ करते हैं तो इस पर्टिकुलर लीग का जो एंट्री फीस हो जाता है वन ज़ीरो फोर फाइव हो जाता है। सिर्फ वन ज़ीरो फोर फाइव रुपीज़ दे के आप जीतने पर थ्री थाउजेंड रुपीज़ घर लेके जा सकते हैं। और यहाँ पे जीतना उतना मुश्किल नहीं है क्योंकि मैं रेगुलर बेसिस पे यहीं पे इन्वेस्टमेंट करता हूँ, आप भी आके खेल सकते हैं। इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे हर एक लीग में आप बोनस यूज़ कर सकते हैं थ्री मेंबर्स फोर मेंबर्स वाले। सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आप हेड टू हेड खेलते हैं ना, वहाँ पे भी आपको बोनस यूज़ करते हुए मिल जाएंगे, जैसे कि ये देखिए, ठीक है। सिर्फ यही नहीं, ग्रैंड लीग में भी आप काफ़ी अच्छे कर सकते हैं, जैसे कि आईपीएल लीडर बोर्ड में अगर आप फर्स्ट रैंक पे आते हैं तो थर्ड कार्ड विन कर सकते हैं। उसके बाद एंट्री फीस यहाँ भी कम है, प्लस यहाँ पे कंपटीशन भी कम है ग्रैंड लीग का, तो यहाँ पे आपको ग्रैंड लीग जीतने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होगा। तो इस वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन सेक्शन है वहाँ पे इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, जाके चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। अच्छा, अब देखिए दोस्तों, मैंने कैसा कॉम्बिनेशन सोचा है इस मैच में ग्रैंड लीग के लिए एंड स्मॉल लीग के लिए। ग्रैंड लीग तो बाद में देखेंगे, स्मॉल लीग का पहले देख लेते हैं, क्योंकि त्रिशा चट्टी थोड़ा सा नीचे बैटिंग करेंगे, मैरी वोल्ड्रॉन भी अगर खेलती हैं तो विकेट कीपिंग तब एस कवांग नहीं करेंगे एंड मैरी वोल्ड्रॉन नीचे बैटिंग करेंगे त्रिशा चट्टी के तरह, ठीक है। अब त्रिशा चट्टी बहुत रेयरली ओपनिंग भी कर लेती हैं, वो प्लेइंग इलेवन आने के बाद हमें पता चल जाएगा कि चट्टी ओपनिंग करेंगी या फिर नंबर छः नंबर सात पर खेलेंगी, तब हम चेंज कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इस कवंग जिनके ऊपर बहुत ज़्यादा मैं ट्रस्ट करता हूं, क्योंकि गैबी लुइस के बाद इस टीम में अगर कोई स्टेबल बैटर है तो वो है एस कवंग, तो इसीलिए एस कवंग के साथ मैं जा रहा हूं। अगर एक लौता विकेट कीपर यही खेलती हैं तो विकेट कीपिंग ड्यूटीज़ भी यही संभालेंगी। तब बैटिंग सेक्शन में आ जाते हैं, यहाँ पे लॉरा वुल्वार्डॉट आपको दिखेंगी, गैबी लुइस आपको दिखेंगी, इन दोनों को तो छोड़ना ही नहीं है। अब देखिए लॉरा गुडाल जिनके बारे में मैंने बात किया, नंबर तीन पे खेलेंगी, इनसे आप एटलीस्ट 30 टू 32 रन्स तो एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं, बट फिलहाल मैं फोकस कर रहा हूँ एस टेन पे जो कि ओपनिंग करने वाली हैं और मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है, तो आप ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं। या फिर नंबर तीन पर आने वाले लारा गुडाल के ऊपर फोकस कर सकते हैं। इन दोनों में से कोई एक ही खेलेगा, दोनों का एक साथ खेलना काफ़ी मुश्किल है, ठीक है। फिलहाल हम एस टेन के ऊपर ज़्यादा फोकस करेंगे स्मॉल लीग में भी। ऑलराउंडर सेक्शन में चलते हैं। यहाँ पे सुने लूस आपको दिखेंगी, लेग ब्रेक बॉलर है, कैप्टन है, होपफुली चार ओवर डालेंगी या नंबर चार पे बैटिंग करेंगी। Differential captain vice captain option law Lee Paul आपको दिखेंगी जो कि लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलिंग डालती हैं एंड टॉप ऑर्डर में बैटिंग करती हैं। कभी कभी इनको एज अ हिटर भी यूज़ किया जाता है नंबर पाँच नंबर छः पे, पर मुझे लगता है इस मैच में ओपनिंग कर सकती हैं, ठीक है। एस मैकमैन जैसे कि मैंने बोला बिट्स एंड पीसेस में परफॉर्मेंस दी है, नीचे बैटिंग करती हैं नंबर सात नंबर आठ तक, प्लस दो से तीन ओवर डाल सकती हैं। सी ट्रायन डेथ ओवर्स में डालेंगी, इसलिए इंपॉर्टेंट होंगी। लेफ्ट आर्म मीडियम, यहाँ पे आपको Arlene Kelly, sorry left arm orthodox, ठीक है, ये एर्लिन कैली है यहाँ पे right arm medium plus right hand batter है, काफ़ी यूजफुल कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं क्योंकि बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों से ही कंट्रीब्यूशन देने का क्षमता रखती हैं। नाडाइन डी क्लार्क आपके लिए ग्रैंड लीग के पिक बन जाएंगी क्योंकि ये भी पार्ट टाइम डेथ ओवर्स में ओवर्स शेयर करती हैं, जो शबनम इस्माइल है, अयाबोंगा खाका है उनके साथ। तो तब अगर इनको बॉलिंग मिला तो विकेट्स ले सकते हैं। फिलहाल हम एक केली के ऊपर ही ज़्यादा फोकस करेंगे। बॉलिंग सेक्शन में चलेंगे, शबनम इस्माइल आपको दिखेंगी जो हमारे फर्स्ट पिक होने वाली है। यहाँ पे अयाबोंगा खाका, ये इन दोनों को तो छोड़ना ही नहीं है, ठीक है। यहाँ पे अगर आपके पास एक प्लेयर और ले सकते हैं किनका, साउथ अफ्रीका वुमेन टीम का, तो तुमी सेखुकुने का नाम मैं ज़रूर से प्रेफर करूंगा। ये तीनों मेन इंपॉर्टेंट बॉलर हमारे पास आ गए। देखिए लॉरा डिलानी जैसे प्लेयर नहीं है South Africa sorry Ireland women team में, तो उनका बैटिंग ऑलरेडी वीक है और कुछ डेब्यूटेंट्स भी आ रहे हैं जो साउथ अफ्रीका वुमेन टीम के क्वालिटी पेसर्स को शायद ना फेस कर पाए। तो जितने भी इंपॉर्टेंट बॉलर है ना साउथ अफ्रीका वुमेन टीम का, वो अपने टीम में होना चाहिए। इसीलिए मैंने तुमी को भी नहीं छोड़ा है, खाका को भी नहीं छोड़ा है और इस्माइल को भी नहीं छोड़ा है। इधर से सुने लूज भी है और सी ट्रैन भी है हमारे टीम में। फिलहाल हमारा टीम कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा लग रहा है जहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन पिक अगर आप मुझसे पूछेंगे तो यहाँ पे सीधे सीधे एक खाका के साथ वाइस कैप्टन में देना चाहूँगा सुने लूज को। आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं लॉरा वोल्वार्ड्ट को, जो रिसेंटली वुमेंस आईपीएल में काफ़ी अच्छे टच में लगे थे। यहाँ पे गैबी लुइस बहुत इंपॉर्टेंट सीवीसी ऑप्शन है अगर बॉलिंग करते हैं तो, बट बैटिंग से मैं इनसे 25 से 30 रन से ज़्यादा इस मैच में एक्सपेक्ट नहीं कर रहा। मैं आपको सजेस्ट करूंगा क्लियरली जो साउथ अफ्रीका वुमेन टीम के बॉलर्स हैं ना, जो कि डेथ ओवर्स में डालते हैं एंड पावर प्ले में डालते हैं, उनके ऊपर ज़्यादा फोकस कीजिए as a captain vice captain, तो आपके लिए बेहतर होगा। होपफुली इस वीडियो में जो मैं आपको समझाना चाहता था आपको समझा पाया हूँ, चाहे वो पिच के रिगार्डिंग हो, हेड टू हेड रिगार्डिंग हो, playing eleven with batting order and players के रिगार्डिंग हो। आपको अगर कोई भी सवाल है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर से करूंगा। फाइनल अपडेट आपको कहां पे मिलेगा, हमारे Telegram चैनल पे, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में देखने को मिल जाएगा।
ये है हमारा छोटा सा Telegram चैनल 3.9 के सब्सक्राइबर बेस के साथ, जहां पे कल हमने वाइटलिटी ब्लास्ट के मैचेस कवर किए थे और रेगुलर बेसिस पे करते भी हैं। फाइनल अपडेट भी यहां पे ही आपको मिलता है डेडलाइन के ठीक 10 मिनट पहले, तो आप ज़रूर से जुड़ जाइएगा। लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में एंड जो कमेंट सेक्शन है ना, वहाँ पे एकदम ऊपर वाला पिन्ड कमेंट में आपको मिल जाएगा। उस लिंक पे क्लिक कीजिएगा, डायरेक्टली आपको यहाँ पे रिडायरेक्ट कर देगा। या फिर at the rate Gyaani speaks all small letters आप सर्च कर सकते हैं, at the rate Gyaani speaks ऐसे करके आप सर्च कर सकते हैं, दिक्कत नहीं है, ऑल स्मॉल लेटर्स होगा, ठीक है।